YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
haryana के खेल विभाग की haryana सरकार की ओर से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि खिलाड़ी जो प्रोफेशनल खेलेंगे और साथ ही विज्ञापन करेंगे, उस कमाई का एक तिहाई हिस्सा haryana की जो स्टेट स्पोर्ट्स काउंसिल है उसको देना होगा, वो खिलाड़ियों पर ही खर्च किया जाएगा। हालाँकि मामले पर सियासत भी गर्मा गई। इनेलो और कांग्रेस दोनों ने सरकार को घेरने का काम किया। इनेलो की ओर से कहा गया कि कल से ही आंदोलन शुरू कर दिया जाएगा अगर सरकार फैसला वापस नहीं लेती। इसी बीच सीएम भी बोले हैं, सीएम की ओर से साफ कर दिया गया कि नोटिफिकेशन जारी नहीं किया जाएगा, तब तक जारी नहीं किया जाएगा जब तक मामले में अगला आदेश नहीं आ जाता। तो सीएम ने संज्ञान लिया है इस फैसले को लेकर। तो खेल परिषद में राशि जमा करवानी होगी, ये बात कही गई इस फैसले के जरिए। हाईकोर्ट के फैसले का हवाला दिया गया इस नोटिफिकेशन को लेकर। साफ कहा गया कि इससे मिलने वाले पैसे का इस्तेमाल राज्य में खेल के विकास के लिए किया जाएगा, जिसका खिलाड़ियों से लेकर विपक्ष तक विरोध कर रहे हैं।
देखिए, इसमें नया कुछ नहीं है, ये सरकार का बहुत पुराना नियम है, रूल 56 है कि अगर कोई सरकारी कर्मचारी कोई कमर्शियल इनकम करता है, कोई प्रोफेशनल इनकम करता है, तो उसका वन थर्ड उसको जमा कराना पड़ता है। ये हमने विजेंद्र को पहली बार प्रोफेशनल बॉक्सिंग के लिए इजाज़त दी थी, तो उसमें हाई कोर्ट ने हमें कहा था कि आप नियम बनाओ, तो हमने वो नियम बना दिया कि जो प्रोफेशनल खिलाड़ी जो बिकते हैं, जहाँ जो इनकम करते हैं, अगर वो इनकम करेंगे तो दूसरे सरकारी कर्मचारियों की तर्ज पर उनको भी अपना एक तिहाई जो है वो खेल फंड में जमा कराना पड़ेगा और जो खेल फंड होगा वो भी खिलाड़ियों पर ही खर्च किया जाएगा।
देखिए, ये जो नोटिफिकेशन किया गया है इसमें हाई कोर्ट को सरकार का एक आश्वासन था कि जो प्रोफेशनल स्पोर्ट्स खेलेंगे, यानी जो पेशेवर स्पोर्ट्स खेलेंगे, उनके लिए सरकार नीति लाएगी। साधारणतः पेशेवर स्पोर्ट्स को कोई सरकार अपने कर्मचारियों के लिए अलाउ नहीं करती है। शायद किसी राज्य या केंद्र सरकार में ये नीति नहीं है कि किसी कर्मचारी को पेशेवर स्पोर्ट्स या वाणिज्यिक एडवर्टीजमेंट करने दे। पेशेवर स्पोर्ट्स से जो आमदनी होगी उस आमदनी का एक तिहाई हिस्सा स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड में वो जमा करेंगे। वो स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड जो है वो स्पोर्ट्स के विकास के लिए ही राज्य में उसका प्रयोग होता है और उसका जो एडमिनिस्ट्रेटिव रूल्स होगा उसमें भी हम ज़्यादा से ज़्यादा स्पोर्ट्स पर्सन्स को ही रखेंगे, ताकि कि वो पैसा जो है स्पोर्ट्स पर्सन्स की बेहतरीन के बेहतरी के लिए या स्पोर्ट्स के विकास के लिए ही वो उद्देश्य उसका पूरा हो।